Hello and welcome students. तो आज हम 2 minute सीरीज़ के अंदर plastic pollution के बारे में पढ़ेंगे। आपने देखा होगा कि बहुत बार क्या अभी, अ, plastic pollution बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया, न्यूज़पेपर के अंदर भी काफ़ी आता रहता है ना। तो स्टार्टिंग करते हैं कि सबसे पहले plastic pollution कब ज़्यादा, बहुत ज़्यादा यूज़ कब हुआ। जब वर्ल्ड वॉर वन के बाद, जब पहले उस, उस टाइम पे रबड़ और नेचुरल मटेरियल का बहुत यूज़ होता था, तो उस टाइम के बाद क्या हुआ कि एकदम से इतनी ज़्यादा डिमांड के कारण एक अल्टरनेटिव ढूंढना था, तो वहाँ पे कंपनीज ने बहुत ज़्यादा plastic प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया और वहीं से ये plastic का जो एक ग्लोबली एक वायरल हो गया। ठीक है जी। अब उसके बाद देखो plastic pollution की कंजप्शन इतनी बढ़ गई कि बहुत मुश्किल हो गया। जैसे डेली लाइफ के अंदर अगर हम बात करें तो सिंगल यूज़ plastic, जब जो आप एक बार यूज़ करते हो फेंक देते हो, है ना, तो वो 50% अ, उसका कंपोजिशन है अराउंड टोटल जो plastic pollution के अंदर। एग्रीकल्चर के अंदर plastic कल्चर, plastic कल्चर क्या होता है, जैसे plastic का यूज़ कैसे हम एग्रीकल्चर के अंदर करते हैं। जैसे सपोज करो पानी देना है ना हम इरीगेशन के लिए, इरीगेशन के लिए हम plastic पाइप लगाते हैं। कंस्ट्रक्शन के अंदर भी पीवीसी यूज़ हो रहा है, इंसुलेशन के लिए, फाइबर ग्लासेस के लिए, कार के अंदर इंसुलेशन। जैसे आप कार की बहुत ज़्यादा आप देख रहे हो कि आजकल एवरेज इंक्रीज़ हो रही है। अब एवरेज कैसे इंक्रीज़ हो रही है कि कार की जो वेट को डिक्रीज़ कर रहे हैं हम, ठीक है। इंजन, चलो इंजन की तो एफिशिएंसी बढ़ रही है, नई टेक्नोलॉजी आ रही है, but at the same time हम क्या कर रहे हैं कि उसका वेट भी कम कर रहे हैं, तो वहाँ पे ज़्यादा plastic यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो ये plastic कल्चर हर जगह पे घुसा हुआ है। ओके, अब चैलेंज जैसे पेट बॉटल्स आपकी आती है, 50% pollution यहाँ पे इसका मिलता है। डिग्रेडेशन, अब प्रॉब्लम क्या है, plastic है। अब plastic क्या होता है कि जैसे मान लो ओशियन के अंदर चला गया, अब ओशियन के अंदर जाके ये जो माइक्रो plastic के अंदर बहुत सालों बाद कन्वर्ट होता है। अब वो माइक्रो plastic क्या करते हैं कि जो फिशेज या कुछ और स्पीसीज हैं उनकी बॉडी के अंदर चली जाती है, ठीक है, और वहाँ पे जो उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करती है, ठीक है जी। तो डिग्रेडेशन एक तो इसकी देखो five thou-, five hundred to one thousand year के अंदर होती है, बहुत कम होती है, धीरे धीरे plastic माइक्रो plastic के अंदर चला जाता है। मतलब कि अगर मान लो plastic आपका ये पॉलीथीन है, पॉलीथीन के अंदर ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, ब्लॉकेज होती है सीवरेज की। जो मल्टी सिटी हमारे जैसे मेगा सिटीज़ हैं, मेगा सिटीज़ के अंदर क्या होता है कि ज़्यादातर जो आपने देखा होगा कि फ्लड भी आता है, वहाँ पे सीवरेज ब्लॉकेज हो जाती है, तो वहाँ पे भी एक plastic बड़ा रीज़न है, ठीक है। तो जब माइक्रो plastic के अंदर हो जाएगा, स्मॉल पार्टिकल के अंदर, वो एनिमल की बॉडी के अंदर जाता है और ये बाद में फूड चेन का पार्ट बन जाता है, ठीक है जी।
आगे चलते हैं। माइक्रो plastic के अंदर केमिकल कंपोजिशन जो वो सेम रहती है, याद रखना अपने प्री के लिए। 90% जो सी बर्ड है, ठीक है, उनकी बॉडी के अंदर ये मिला है, जो अभी रिसेंट रिसर्च हुई है। डिजास्टर के अंदर फ्लड रीजन है, मैंने ऑलरेडी बता दिया। टॉक्सिक गैसेस, जैसे आप plastic को जलाते हैं तो टॉक्सिक गैसेस रिलीज होती हैं। उसके बाद ओशियन के अंदर क्या क्या है, मैंने ये बता दिया आपको। फूड चेन के अंदर चला जाता है, मेराइन लाइफ और बायो मैग्निफिकेशन, मतलब एक एनिमल से दूसरी एनिमल की बॉडी के अंदर विद द टाइम जो फूड चेन के अंदर इंक्रीज होता रहता है, उसको हम बायो मैग्निफिकेशन बोलते हैं, ठीक है। हमने करंट अफेयर की क्लासेस के अंदर भी डिस्कस किया था। ओके, अब अगर देखें कि डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्री के कंटेक्स्ट, तो बहुत सारी डेवलप्ड कंट्रीज क्या करती हैं कि plastic को एक्सपोर्ट कर देती हैं डेवलपिंग कंट्री के लिए, और डेवलपिंग कंट्री रीयूज भी करती हैं। इवन जो इंडियन ओशियन है वहाँ पे भी बहुत सारा plastic डेवलप कंट्री से आता है कि जो कोस्टल स्टेट्स हैं कई बार वो भी थोड़ा बहुत पैसे लेके इलीगली plastic इंपोर्ट कर लेती है, ठीक है जी। तो ये अगर आप ग्रीन एरिया देखोगे, ठीक है जी, तो ग्रीन एरिया कौन सा है, ये वाला, ये है plastic एक्सपोर्ट वाला, ठीक है जी। उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखोगे इस एरिया के अंदर ये भी एक्सपोर्ट करते हैं। ये देखो, अगर आप स्काई ब्लू कलर का एरिया देख रहे हो तो ये कौन सा एरिया है, ये वही एरिया है जो एशियन कंट्री का एरिया है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारा plastic इंपोर्ट होता है, ठीक है, ओके। तो अब सोल्यूशन क्या है इसका, देखो एक इंसिनरेशन होता है। इंसिनरेशन के अंदर क्या करते हैं हम, सॉलिड को हीट करते हैं। हीट करने से क्या होता है, एक तो स्टीम जनरेट भी होती है, बहुत सारी स्टीम जो जनरेट होती है वहाँ से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो अच्छा सोल्यूशन है। लेकिन इसके साथ ही बहुत सारी गैसेस भी रिलीज होंगी, टॉक्सिक गैसेस, तो वहाँ पे आपको बहुत सारे स्क्रबर या ऐसी कोई टेक्नोलॉजी लगानी पड़ेगी कि वो एटमॉस्फेयर के अंदर ना जाए। दिल्ली के अंदर भी ये आ, कुछ दो तीन साल पहले न्यूज़ के अंदर भी रहा था कि जो दिल्ली के एरिया है वहाँ पे इशू हमारे क्या आ रहा है कि जो सेग्रीगेशन है वो प्रॉपर नहीं है। इसके लिए इसीलिए दिल्ली के अंदर उन्होंने बोला कि भाई ठीक है ये चल जाएगा, लेकिन जो आप जब टॉक्सिक गैसेस को प्यूरिफाई करोगे तो बहुत ज़्यादा उसके अंदर हमें टेक्नोलॉजी चाहिए और वो ये कॉस्टली बहुत है। अगर आप यूरोप की बात करोगे तो वहाँ पे इंसिनरेशन बड़ी अच्छी चलती है। उसका रीज़न है कि वहाँ पे जो सेग्रीगेशन बहुत अच्छी है, ठीक है। एक मिक्स्ड इंसिनरेशन भी आता है, यहाँ पे सेपरेशन की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो 50 टू 20% ओरिजिनल वेस्ट बच जाता है। मतलब ये है कि अगर आपने जैसे इंसिनरेशन कर रहे हो, आपने हीट जनरेट कर दी है ना, तो वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी और साथ में जो टोटल वेस्ट था अगर 100 था तो उसका 15 से 20%, ठीक है, उतना ही बच जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लैंडफिल या कहीं पे डिस्पोज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इंडिया ने क्या क्या एफर्ट किए, तो इंडिया ने 2011 के अंदर plastic वेस्ट मैनेजमेंट रूल लेके आया। ये रूरल एरिया के नहीं के लिए नहीं था, सिर्फ वो ये सिटीज़ के लिए था। उसके बाद इंडिया ने 2015 के सिक्सटीन के अंदर रूल लेके आया। अब इन्होंने रूरल एरिया को इंक्लूड कर दिया। यहाँ पे लोकल बॉडी और ग्राम पंचायत को भी बोला गया कि आपने Plastic Pollution को कंट्रोल करना है, ठीक है। और इसके अंदर क्या बोला गया सिक्सटीन के, ईपीआर एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी के मतलब मान लो एक प्रोड्यूसर है, है ना, कोई कम, कोई बोतल है, कोई बोतल कंपनी बना रही है, अब उसकी ड्यूटी है कि जैसे बोतल अपनी जाएगी कंज्यूमर के पास, उसके बाद जब वापस आती है तो जो उसका एरिया के अंदर ये सारा काम हो रहा है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको कलेक्ट सिस्टम कलेक्ट करना। दो तरह, दो तरह से कर सकता है, जैसे आम हमने पढ़ा भी है कि या तो वो खुद उसको कलेक्ट कर ले, रिकलेक्टिंग सिस्टम सेटअप करे, या फिर म्यूनिसिपल वगैरह को पैसे दे के उसको डिस्पोज करवाए, ठीक है जी। फिर इन्होंने ये भी कहा कि कैरी बैग की जो थिकनेस है वो चालीस माइक्रोन से फिफ्टी माइक्रोन कर दी। ऐसा क्यों किया कि ताकि plastic की जो कैरी बैग है उसका प्राइस इंक्रीज हो जाए और लोग कम लेना शुरू कर दें। लेकिन हमारे इंडिया वाले ये तो आपको पता है इनका ये अलग से सिस्टम चलता है। तो हमारे शॉपकीपरों ने क्या किया, तो उन्होंने जब चालीस माइक्रोन से फिफ्टी माइक्रोन मतलब plastic की कॉस्ट बढ़ गई, तो उन्होंने plastic का जो, जो पॉलीथीन था उसका प्राइस नहीं बढ़ाया और उसको ये नहीं बोला कि अलग से। उन्होंने क्या किया कि जो ज़्यादातर हम देखते हैं कि जैसे मान लो शुगर है, शुगर का एक रुपया प्राइस बढ़ा दिया और कैरी बैग फ्री में कर दिया। तो ये भी एक सेटबैक था। डेवलप कंट्री के अंदर थोड़ा बहुत इसका रिजल्ट अच्छा मिला है, लेकिन इंडिया के अंदर एज सच इसका कोई अच्छा रिजल्ट नहीं है। उसके बाद इन्होंने फिर टू थाउजेंड एटीन के अंदर अमेंडमेंट की। पहले टू थाउजेंड सिक्सटीन के अंदर एक और रूल था, मल्टी लेयर्ड plastic को फेज आउट करना। मल्टी लेयर्ड plastic जैसे आपका जैसे टूथपेस्ट है, टूथपेस्ट का जो ऊपर कवर होता है पेपर का, उसके आप देखते हो वहाँ पे मल्टी लेयर्ड है, एक plastic की लेयर है, है ना, एक पेपर की लेयर है, अलग अलग लेयर्स हैं, ठीक है, उसको मल्टी लेयर बोलते हैं। इवन आपका जो लेज वगैरह का जो पैकेट है उसके अंदर भी एक बिल्कुल ट्रांसपेरेंट लेयर होती है, एक के अंदर वो सब कुछ लिखा होता है ना, लेज खाओ वगैरह ये वो जो भी उनकी ऐड होती है, तो वो भी एक मल्टी लेयर्ड plastic है। प्रॉब्लम कहाँ आती है मल्टी लेयर्ड plastic के अंदर कि एक लेयर आपकी कई बार पेपर की होती है, इवन ट्रांसपेरेंट पेपर भी। अगर आप फूड का देखो, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे होगी एक पिक्चर, ये वाला जो आपने देखा होगा फूड पैकिंग के अंदर plastic यूज़ होता है, इसमें बहुत सारा plastic मल्टी लेयर होता है, इसमें सभी लेयर ट्रांसपेरेंट होती है, बस इतना फर्क है, ठीक है जी। तो यहाँ पे जो आपका मल्टी लेयर्ड plastic है, अब इसकी अलग अलग लेयर्स हैं। अब जब अलग लेयर होगी, मान लो एक plastic की है, उसको डिस्पोज करना मुश्किल है, उसके साथ पेपर की वो भी सेटअप पूरी, तो अब आप पेपर को भी डिस्पोज नहीं कर सकते, रिसाइकल नहीं कर सकते, है ना, तो उसकी due to different properties of different layer, तो इसीलिए इसको फेज आउट करना मुश्किल है। तो टू थाउजेंड एटीन के अंदर इन्होंने थोड़ा चेंज कर दिया कि सारे नहीं करते हम, जो non recyclable multi layered plastic है उसको फेज आउट कर देंगे, उसको यूज़ नहीं करना। उसके बाद कैरी बैग की टू थाउजेंड सिक्सटीन के अंदर प्राइसिंग थी, तो टू थाउजेंड एटीन के अंदर इन्होंने रिमूव कर दी।
उसके बाद आगे चलते हैं। अब मान लो कोई ब्रांड ओनर या प्रोड्यूसर है, कोई भी पानी की बोतल है या कोई भी है, अब मान लो उसने गुजरात के अंदर काम करना है तो गुजरात का स्टेट pollution कंट्रोल बोर्ड से वो क्या रजिस्टर करवाता था। उसके बाद अगर पंजाब में करना है तो पंजाब से अलग से करवाएगा, हरियाणा में अलग से करवाएगा। तो मतलब ये है कि उसका तो बस वो रजिस्टर ही करवाता है और कुछ करता ही नहीं है ना, इतना काम है अलग अलग स्टेट से रजिस्टर करना। ये 2016 के अंदर रूल था। 2018 के अंदर इन्होंने बोला कि सेंट्रलाइज कर दिया कि भाई तू सेंट्रल pollution कंट्रोल बोर्ड से रजिस्टर कर ले, बस इतना ही काम तेरा है, ठीक है। तो पूरे इंडिया में कहीं पे जो मर्जी कर, ठीक है। एनालिसिस देखते हैं। अनएड्रेस्ड एक्सप्रेशन ऑफ ईपीआर, जो एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके बारे में कोई फ्रेमवर्क ही नहीं बनाया, ठीक है जी। तो क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी, कितना म्यूनिसिपल के साथ कैसे कंडक्ट करना है, क्या क्या रहेगा, वो सारा उसका फ्रेमवर्क नहीं बनाया, बस एक उसमें लाइन डाल दी और वहीं पे हमने रिजल्ट भी देखा है, हर जगह plastic हुआ पड़ा है, ठीक है। प्राइसिंग कैरी बैग, ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया कि जो कैरी बैग की प्राइसिंग थी उसके अंदर जो रिजल्ट है वो इंडिया के अंदर भी नहीं मिला, इवन डेवलप कंट्री के अंदर भी इसका कोई अच्छा रिजल्ट नहीं था। ये सेटबैक ऑल्दो इन्होंने इसको रिवर्स कर दिया 2018 के अंदर। फाइनेंस, ठीक है जी, फाइनेंस का अब देखो म्यूनिसिपल की ड्यूटी लगानी है आपने, हर जगह पे आपको इतना सारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना है उसके लिए पैसा चाहिए, ठीक है। आपको पता है इंडिया के अंदर कोई भी क्वेश्चन आता है तो वहाँ पे आपको सोल्यूशन लिखना लिखते हो तो वहाँ पे एक ही बात लिखते हैं हम कि lack of political will and finance, ठीक है जी। तो ये उसके अंदर कोई नई बात नहीं है। एनफोर्समेंट, ये भी हम हर जगह लिखते हैं कि लेजिस्लेशन की एनफोर्समेंट नहीं है, है ना। तो आपने जो रूल्स पढ़े अभी हमने पढ़े हैं, आप अपने एरिया के अंदर ध्यान से दिल पे हाथ रख के बताना कि क्या आपके एरिया के अंदर ये फॉलो होते हैं, इवन आप भी फॉलो करते हो, ठीक है, ओके। तो आगे चलते हैं दोस्तों, थोड़ा सा मल्टी लेयर plastic के बारे में भी देख लेते हैं। मल्टी लेयर plastic मैंने बताया आपको चैलेंज है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर मल्टी लेयर्स हैं, हर एक लेयर की अलग प्रॉपर्टी है और कैसे इसको हम रिसाइकल करें प्रॉब्लम है। यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है, ये थ्री टाइम मोर है वाटरप्रूफ है as compare to other, number one. दूसरा लाइट वेट है, है ना। तीसरा, अगर आप जैसे शिपिंग के अंदर कोई भी ऑयल वगैरह हम स्टोर करके एक्सपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, वहाँ पे इसके अंदर स्टोर करके लेके आते हैं, फ़ायदा क्या होता है, एक तो लाइट वेट है, दूसरा कि ये कम स्पेस को घेरता है एज़ कंपेयर जो कंटेनर्स हैं, ठीक है जी। तो इसलिए वहाँ पे इसका जो शिपिंग वॉल्यूम रिड्यूस करता है। उसके बाद शेल्फ लाइफ भी प्रोडक्ट की इंक्रीज करता है, क्योंकि इसकी अलग अलग प्रॉपर्टी एक टेम्परेचर और एक मॉइस्चर को कंटेंट को मेंटेन करने के लिए ठीक रहते हैं। जैसे आपने plastic, अगर आप फूड वगैरह अगर आप लेते हो, वहाँ पे plastic के अंदर पैक होता है जो फ्रोज़न खास करके, वहाँ पे उसकी लेयर को ऐसे हाथ हाथ में ऐसे करके देखना, आपको पता चलेगा वो थोड़ी थिक होती है as compare to other polythene, ठीक है जी। So this is all about for today. I I guess कि आपको मैंने पूरा plastic वेस्ट का जो समझा दिया है, ठीक है। होपफुली अगर क्वेश्चन आया तो आप डेफिनेटली कर पाओगे। So thank you very much.